वेरी गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स मैं Naresh Malik lecturer in economics government senior secondary school Buddha Kheda Lathar department of school education Haryana के ई लर्निंग एजुसेट प्रोग्राम में आपका स्वागत करता हूँ। बच्चों, आज का जो हम टॉपिक शुरू करने वाले हैं वो हमारी ज़िंदगी से संबंधित है। हम उपभोक्ता हैं, आप भी हैं, मैं भी हूँ, सरकार भी है, बहुत सारी फर्में हमारे यहाँ काम करती हैं, वो भी उपभोक्ता हैं। तो इस तरीके से हम देखते हैं कि एक व्यक्ति, एक संस्था किस तरीके से उपभोक्ता है, उपभोक्ता क्या है, उसका व्यवहार क्या होता है और वो किस तरीके से अपने पैसे को खर्च करे कि उसे अधिकतम संतुष्टि हो। इस संदर्भ में आज का हमारा लेक्चर रहेगा। कंज्यूमर बिहेवियर का ये पार्ट वन है। इसके अंतर्गत आज जो हम पढ़ने वाले हैं वो है कार्डिनल अप्रोच, यानी कि गणनावाचक तरीके से हम उपयोगिता का अध्ययन करेंगे, फिर हम क्रमवाचक उपयोगिता के माध्यम से अध्ययन करेंगे और क्रमवाचक के अंतर्गत हम पढ़ेंगे तटस्था वक्र क्या होता है, उसका ढलान क्या होता है, उसकी विशेषताएं इत्यादि। चलिए आज का लेक्चर शुरू करते हैं कि उपभोक्ता व्यवहार, उपभोक्ता क्या है और उसका व्यवहार क्या है। उपभोक्ता वह आर्थिक एजेंट है जो वस्तुओं को खरीदता है अपनी प्रत्यक्ष संतुष्टि के लिए। देखिए बच्चों, हम वस्तुएं क्यों खरीदते हैं? यहाँ आपको कुछ चित्र नजर आएंगे, जैसे ये खाने पीने का सामान है, ये दवाइयां हैं और ये जूते हैं और ये छाता है। देखिए छतरी क्या काम आती है हमें? ये हमें बारिश में भीगने से बचाती है। जूते क्या काम आते हैं? जूते हमें धूल, मिट्टी, कंकड़, पत्थर से हमारे पैरों को बचाते हैं। दवाइयां क्या काम आती हैं? दवाइयां हमें जब हम बीमार होते हैं तो हमें जल्दी ठीक करने से मदद करती हैं। और फ्रूट्स और वेजिटेबल्स जो हैं ये हमें ताकत देते हैं इस तरीके से। तो देखिए क्या है, उपयोगिता की वजह से ही हम क्या है इन सभी वस्तुओं को खरीदते हैं। सवाल ये उठता है कि उपयोगिता क्या? किसी वस्तु का वह गुण जो हमारी आवश्यकता को पूरा करता है। अब सब्जियों में क्या गुण है कि वो हमारे पेट को भरती हैं और हमें ताकत देती हैं। दवाइयों में ये गुण है कि वो हमें बीमारियों से बचाते हैं। जूतों में ये गुण है कि वो हमें धूल मिट्टी कंकड़ पत्थर से बचाते हैं। पानी हम पीते हैं तो उसमें क्या है, टू क्वेंच और थर्स्ट, प्यास बुझाने का गुण है उसके अंदर, इसीलिए हम वस्तुओं को खरीदते हैं। तो कहने का अभिप्राय ये हुआ कि उपयोगिता के कारण हम है वस्तुओं को खरीदा जाता है हमारे द्वारा। तो उपयोगिता किसी वस्तु का वह गुण जो हमारी आवश्यकताओं को पूरा करता है उसे हम उपयोगिता कहते हैं।
उपयोगिता को देखें, हम दो संदर्भ में देख सकते हैं। एक गणनावाचक उपयोगिता, यानी कि हम उपयोगिता को मापेंगे, और एक क्रमवाचक, यानी कि हम उपयोगिता को नहीं मापेंगे, हम तुलना करेंगे। जो गणनावाचक है, ये डैनियल ब्रोनौली ने एटीन सेंचुरी में इसे दिया था और उसके बाद मार्शल और गोसन ने इसका विकास किया था। यहाँ हम उपयोगिता अवधारणा की बात करेंगे या उसका अध्ययन करेंगे। कहने का अभिप्राय ये है कि हम कुल उपयोगिता और सीमांत उपयोगिता का यहाँ पर हम अध्ययन करेंगे, जिसके अंतर्गत हम उपयोगिता को मापेंगे गणनावाचक संख्याओं में। अगला क्रमवाचक में जो है एजवर्थ ने इसे दिया था, पेरिटो, हिक्स और स्लट्सकी ने इसका विकास किया है। यहाँ हम जो बात पढ़ेंगे वो है तटस्था वक्र। तटस्था वक्र का हम यहाँ पर अध्ययन करने वाले हैं। चलिए देखते हैं। उपयोगिता। उपयोगिता गणनावाचक के हिसाब से कुल उपयोगिता और सीमांत उपयोगिता दो रूपों में ये बटी हुई है। अब कुल उपयोगिता क्या है? वस्तु की दी गई सभी इकाइयों का उपभोग करने से मिलने वाली उपयोगिता का जोड़ है। सपोज करें आप चार सेब खाते हैं तो चारों सेबों से मिलने वाली उपयोगिता का जोड़ जो है वो क्या कहलाएगा? कुल उपयोगिता। जैसे एग्जाम्पल में है, यदि तीन सेब हमने खाई और तीनों सेबों से मिलने वाली उपयोगिता का जोड़, यानी कि पहली सेब से प्लस दूसरी सेब से प्लस तीसरी सेब से जितनी भी उपयोगिता मिली उसका जोड़ क्या कहलाएगा? कुल उपयोगिता कहलाएगा। सीमांत उपयोगिता क्या है? एक इकाई और अधिक हम उपभोग कर रहे हैं किसी भी वस्तु की, सपोज करें हम सेब की एक इकाई और अधिक लेते हैं तो एक अतिरिक्त इकाई और लेने से कुल उपयोगिता में जो परिवर्तन या बदलाव आएगा उसे हम कहेंगे सीमांत उपयोगिता। जैसे एमयू तीसरी सेब से कितनी हमें उपयोगिता मिली है, उसमें से हमें दूसरी सेब से कितनी मिली थी वो लेस कर दें तो हमें तीसरी और इकाई लेने से जो बदलाव आया वो हमारा जो कहलाएगा वो सीमांत उपयोगिता तीसरी इकाई की कहलाएगी। इसके बाद है कुल उपयोगिता और सीमांत उपयोगिता में अंतर और उनमें संबंध। देखिए कुल उपयोगिता क्या है? वस्तु की सभी इकाइयां हमने उपभोग की, उसके मिलने वाली उपयोगिता का जोड़, जबकि सीमांत जो है वो अलग-अलग परिवर्तन को दर्शाता है। तो यहां पर सीमांत उपयोगिता है जो वो T U N minus T U N minus one है, यानी कि आखिरी में एक जो इकाई हमने ली और उससे पहले जो हमने इकाई उपयोग की उसका जो बदलाव है वो है आपका सीमांत उपयोगिता। जैसे हम एक सेब लें तो यहाँ पर हमें टोटल यूटिल्स हमें जो मिलते हैं वो आठ। यहाँ एक बात ध्यान रखने वाली है कि उपयोगिता को हम यूटिल्स में मापेंगे, जैसे दूध लीटर में होता है, कपड़ा मीटर में होता है, तो उपयोगिता हम यूटिल्स में मापते हैं। सो पहली इकाई से आठ यूटिल्स मिले, लेकिन पहली इकाई से पहले कोई इकाई हमने उपभोग नहीं की है, तो कोई इकाई नहीं थी तो ज़ीरो उपयोगिता हो गई, तो आठ में से ज़ीरो लेस किया तो आठ हमारा जो है सीमांत उपयोगिता हो गया। दूसरी इकाई हमने ली, दोनों इकाइयों से मिलने वाली उपयोगिता क्या हो गई, चौदह हो गई, और दूसरी से पहले वाली पे कितनी थी, यानी कि चौदह से पहले क्या था, आठ था। तो ये जो बदलाव है, चौदह में से आठ हम लेस करेंगे तो ये हमारा जो है छह, ये सीमांत उपयोगिता कहलाएगा। तीन इकाइयाँ हमने उपभोग की, तीनों से मिलने वाला कुल उपयोगिता जो है वो 18 है। सो 18 में से 14 लेस करेंगे तो हमारे पास जो है चार जो है वो सीमांत उपयोगिता नजर आएगा। इस प्रकार आप देखें जैसे जैसे हम कुल एप्पल्स की इकाइयाँ बढ़ाते जा रहे हैं, सीमांत इकाई जो उपयोगिता है वो धीरे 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 कम होती जा रही है। एक स्थिति में वो शून्य है, उसके बाद वो नेगेटिव में है। ये ऐसा क्यों होता है? देखिए, एक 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 इकाई जैसे जैसे हम उपभोग बढ़ाएँगे तो हम संतुष्टि हमारी पूर्ण होने लगती है। पॉइंट ऑफ स्टेटी की तरफ हम जाते हैं। जैसे हम ये कहें कि हमें प्यास लगी है तो पहला एक ग्लास पानी का आप लेंगे, फिर एक और लेंगे, तो पहला ग्लास जो आपने लिया वो ज्यादा महत्वपूर्ण था, दूसरा ग्लास जो है वो आपके लिए कम महत्वपूर्ण हो जाता है, इसलिए दूसरी ग्लास ऑफ वाटर से आपको क्या है सीमांत उपयोगिता कम मिलेगी, तीसरे से उससे कम, चौथे ग्लास पे आपका पेट फुल हो जाता है तो वहाँ पर आपकी जो है कुल सीमांत उपयोगिता शून्य हो जाती है। लेकिन पांचवां ग्लास आप और लेंगे तो वो आपके पेट में दिक्कत करेगा, तो वहाँ आपकी सीमांत उपयोगिता जो है वो माइनस में हो जाती है। तो यहाँ आपने कुल और सीमांत का अध्ययन किया। अब है कुल और सीमांत में जो है, सीमांत अगर हमें दे रखा हो तो हम कुल का आ, कैसे निर्धारण करेंगे। जैसे हमें सीमांत जो है वो एट है, फर्स्ट एप्पल से हमें जो है एट यूटिल्स हमें मिले, सो एक ही खाई है तो टोटल यूटिल्स जो हो गए हमारे पास आ, जो है टोटल यूटिलिटी आठ हो गई है। दूसरी इकाई पे अगर आप देखें तो सीमांत उपयोगिता छह है और दोनों की कितनी हो जाएगी, आठ और छह दोनों जोड़ें तो चौदह बन जाएगी। इसी तरीके से तीसरी हम देखें, तीसरी इकाई पे चार सीमांत उपयोगिता है तो तीनों की कितनी होगी, एट पहले हो चुकी है, छह दूसरे पे होगी, आठ और छह चौदह और चार और जोड़ देंगे तो अठारह। इस तरीके से आप देख रहे हैं सिग्मा एम यू यानी कि सीमांत उपयोगिता को जोड़ जोड़ कर हम क्या कर रहे हैं, कुल उपयोगिता निकाल रहे हैं। अगला एक और सूत्र है हमारा एमयू का। एमयू का क्या, पहले वाला तो हमने क्या पढ़ा था, T U N minus T U N minus one. अब हम जो पढ़ रहे हैं टीयू में चेंज आया, उस उस टीयू में चेंज को जो क्वांटिटी में जो चेंज आया है, जो यूनिट हमने चेंज की है उपभोग में, उससे डिवाइड कर दें। देखिए अब हम देखते हैं टोटल यूटिलिटी का ग्राफ कैसे बनता है, इसका डिजाइन कैसा होता है। यहाँ हमने पुराने वाला ही अपनी शेड्यूल यानी टेबल को इस्तेमाल किया है कि एमयू से टीयू बना सकते हैं, टीयू से एमयू। देखिए टीयू जो बढ़ रहा है वो पहले आठ है, फिर चौदह हो गया, फिर अठारह हो गया, फिर बीस हो गया, फिर बीस हो गया और फिर बाद में ये अठारह है। तो देखिए एडिशन क्या हो रहा है, आठ और चौदह में कितना परिवर्तन आया, आठ और चौदह में छह का एडिशन हुआ, फिर चौदह और अठारह में कितने का एडिशन हुआ, चौदह और अठारह में चार का एडिशन हुआ। उसके बाद आप देखें अठारह और बीस में कितना एडिशन हुआ, दो का एडिशन हुआ। फिर बीस और बीस में कितने का एडिशन हुआ, जीरो का। फिर बीस में से हम अठारह पे आए कि कितना आपका लेस हुआ, वो टू लेस हुआ। It means ये जो छह, फिर ये चार, फिर ये दो, फिर ये जीरो, फिर ये माइनस का दो, ये क्या है, ये एमयू है। तो एमयू ऐसे ऐसे ऐड करते करते हम टीयू को बना रहे हैं। तो टीयू जो है ऊपर बढ़ रहा है, तो हम कहेंगे कैसे बढ़ रहा है, घटती दर से बढ़ रहा है। फिर टीयू जो है अधिकतम हो गया है, अधिकतम हो गया है टीयू, तो एमयू क्या है यहाँ पर शून्य है, आप टेबल में देख सकते हैं। उसके बाद टीयू जो है वो अठारह यानी कि घटने लग गया, तो उस स्थिति में एमयू जो है वो आपका नेगेटिव हो गया है। फिर रिलेशन देखते हैं, रिलेशन वही पुरानी टेबल के आधार पर ही है। देखें आप, टीयू बढ़ रहा है तो एमयू क्या हो रहा है, घट रहा है। फिर एमयू क्या है, जीरो है, तो इस स्थिति में आप देखेंगे कि टीयू जो है वो अधिकतम है, यहाँ पर टीयू क्या है, मैक्सिमम है। उसके बाद टीयू गिर रहा है या घट रहा है तो उस स्थिति में एमयू जो है वो नेगेटिव हो जाता है। तो तीन रिलेशंस यहाँ पर बनते हैं। ये आपका जो है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से यहाँ पे आपके तीन क्वेश्चंस बनते हैं। एक तो टीयू क्या है, एमयू क्या है, ये क्वेश्चन हो गया। टीयू से एमयू कैसे बनता है, एमयू से टीयू, यानी इनके फॉर्मूलेज क्या होते हैं, और अगला बनता है हमारा रिलेशन। फिर लॉ ऑफ डीएमयू, घटती सीमांत उपयोगिता का नियम। ये नियम क्या कहता है कि जैसे जैसे उपभोक्ता मानक इकाइयों का लगातार उपभोग करता है, मानक इकाइयां क्या हैं, स्टैंडर्ड यूनिट्स हम बोलते हैं। जैसे आप चपाती लेते हैं तो एक चपाती जो आप लें पहली, दूसरी भी वैसी ही होनी चाहिए, तीसरी भी वैसी ही होनी चाहिए, चौथी भी वैसी ही होनी चाहिए। कैसे?
पहली जितनी सिकी हुई है, जितनी चुपड़ी हुई है, दूसरी भी उतनी ही साइज़ की, उतनी ही चुपड़ी हुई, उतनी ही जो है आपकी पकी हुई होनी चाहिए। तो इस तरीके से लगातार जब आप ऐसे स्टैंडर्ड यूनिट्स का उपयोग करेंगे तो अतिरिक्त इकाई से मिलने वाला जो उपयोगिता है वो हमेशा घटते जाती है। तो यानी कि सीमांत उपयोगिता जो है वो हमेशा घटती जाएगी। और उसका रीजन ये है कि कोई भी आपकी आवश्यकता है वो हमेशा पूरी ज़रूर होती है। जैसे प्यास लगी है तो आप कितने ग्लास पानी के लेंगे, कभी तो वो प्यास जो है वो शांत होगी। तो इसी तरीके से जो है जैसे जैसे एक एक ग्लास ऑफ़ वाटर आप यूज़ करेंगे तो सीमांत उपयोगिता क्या है, धीरे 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 घटती जाएगी। ये एक यूनिवर्सल है, इसीलिए हम इसके आगे लो शब्द यानी कि नियम शब्द का इस्तेमाल करते हैं, क्योंकि ये हर जगह पे लागू होता है। इसके बाद है ऑर्डिनल व्यू, क्रमवाचक दृष्टिकोण, यानी कि उपयोगिता को हम यहाँ पर अब मापेंगे नहीं, यहाँ आप क्या करेंगे, क्रम के रूप में हम उसे दर्शाएँगे। उपयोगिता को मापा नहीं जाएगा, केवल तुलना की जाएगी उसकी, क्योंकि यहाँ पर जो ब्रिटिश इकोनॉमिस्ट हैं एजवर्थ, इन्होंने ये ऑर्डिनल व्यू 1881 में दिया था। उसके बाद इसका विकास जो है हिक्स और एलन ने किया है। इन लोगों का ये मानना है कि ये जो है मन के आधार पर जो है उपयोगिता तय होती है कि मुझे सेब पसंद है तो वो कितनी पसंद है, ये हमारा मस्तिष्क, हमारा साइको यानी कि हमारा मनोविज्ञान हमें बताता है। तो इसीलिए हम यहाँ इनकी तुलना करेंगे, ना कि हम पुराने वालों की तरह गणनावाचक की तरह उसे मापेंगे। सिर्फ हम यहाँ तुलना करेंगे, यानी कि उपयोगिता की तुलना की जाएगी। और तुलना में हम क्या करेंगे, रोमन नंबर्स के आप के आधार पर हम बताएँगे कि फर्स्ट ये हमें पसंद है, सेकंड ये हमें पसंद है, थर्ड ये हम पसंद है। तो इस तरीके से आप जो है तुलना करेंगे। और इस चीज को समझने के लिए हम एक वक्र का इस्तेमाल करेंगे जिसे हम कहते हैं इंडिफरेंस वक्र, यानी कि उदासीनता वक्र। अगला नाम इसका है तटस्था वक्र या अंधिमान वक्र या सम उपयोगिता वक्र। ये वक्र क्या है? देखिए, उदासीनता वक्र का जो प्रयोग है वो हम इस बात के लिए इस्तेमाल करेंगे कि हमें कितनी इकाइयाँ वस्तु की उपभोग करनी चाहिए। ऐसा तो नहीं हो सकता कि हम अनगिनत इकाइयाँ वस्तु की, कोई भी वस्तु है उसकी उपभोग करें। तो एक लिमिट फिक्स करने के लिए एक तो हम तय करेंगे कि उदासीनता वक्र के माध्यम से कि हमें संतुष्टि कितनी मिलती है, और उस संतुष्टि को हम लेने के लिए वस्तु के ऊपर पैसे खर्च करेंगे, जिसे हम कहते हैं बजट रेखा। तो फिलहाल हम आज के लेक्चर में हम उदासीनता वक्र का हम अध्ययन करेंगे या तटस्था वक्र है क्या। ये अध्ययन करने के लिए कुछ मान्यताएँ हैं। पहली मान्यता क्या है, उपभोक्ता जो है वो विवेकशील है। विवेकशील का अभिप्राय क्या है, वो अपनी बुद्धि का इस्तेमाल कर रहा है। इसका मतलब सोच समझकर उपभोक्ता जो है वस्तु को खरीदेगा और उसके ऊपर सोच समझ के ही पैसे खर्चेगा। नेक्स्ट, उपयोगिता को मापा नहीं जा सकता, उसकी तुलना की जा सकती है। पूर्ण संतुष्टि नहीं है, एक उपभोक्ता कम मात्रा के के स्थान पर अधिक मात्रा को ज़्यादा पसंद करता है एक उपभोक्ता। नेक्स्ट है, पसंदगी का क्रम। उपभोक्ता बताएगा कि ए संयोग ज़्यादा बेहतर है बी से या बी संयोग ए से ज़्यादा बेहतर है, ये अपने वो मन में तय कर लेता है। सामंजस्य कंसिस्टेंट रहेगा। उसने एक बार जो कह दिया कि मैं ए को, ए संयोग को बेहतर मानता हूँ बी से, तो दूसरी बार वो बी को ए से बेहतर नहीं मानेगा, वो अपनी बात पे अड़ा रहेगा। घटती हुई सीमांत प्रतिस्थापन दर के आधार पर ही तटस्था वक्र निर्भर करेगा, इसको हम आगे पढ़ने वाले हैं। देखिए तटस्था वक्र क्या है? एक ऐसा वक्र जो दो वस्तुओं के वाई वस्तु और एक्स वस्तु, यहाँ हमने एक्स पे एप्पल लिए हैं और वाई पे ऑरेंजेस लिए हैं, तो दो वस्तुओं के विभिन्न संयोग, ए संयोग, बी संयोग, सी संयोग और डी संयोग, ये अलग-अलग संयोग हैं, ये उपभोक्ता को समान उपयोगिता देंगे, यानी A is equal to B is equal to C is equal to D, इन सब की क्या है, समान संतुष्टि हमें मिल रही है इन सबसे। अब सवाल ये उठता है कि ये संतुष्टि समान क्यों है? क्योंकि आप यहाँ देखें कि एक-एक करके हमने एप्पल की यूनिट्स को बढ़ाया है, एक, तो यहाँ हमने त्याग किया है चार यूनिट्स ऑफ ऑरेंजेस का, फिर एक एप्पल दो से हम तीन पे गए, वहाँ हमने त्याग किया है तीन यूनिट्स का, फिर हम तीन से चार पर गए, वहाँ हमने त्याग किया है दो यूनिट्स का। तो आप क्या कर रहे हैं, यहाँ आप देखेंगे कि चार तीन दो, इस तरीके से हम एक एक इकाई एक्स यूनिट की बढ़ा रहे हैं, तो वाई इकाई का हम क्या कर रहे हैं, त्याग कर रहे हैं। तो जब हम त्याग करेंगे तो यूटिलिटी लॉस हो जाएगा, उपयोगिता का क्या होगा, नुकसान होगा। और वो एक एक यूनिट जब हमें एप्पल की मिल रही है, यहाँ हम यूटिलिटी क्या कर रहे हैं, गेन कर रहे हैं, यूटिलिटी गेन। तो gain is equal to loss हो गया, तो जितनी उपयोगिता का हमने नुकसान किया उतनी ही उपयोगिता हमें प्राप्त हो गई। इसीलिए प्रत्येक संयोग के ऊपर जो है हमें आ, समान संतुष्टि प्राप्त होती है। देखिए प्रतिस्थापन की सीमांत दर के आधार पर इस वक्र का निर्माण हुआ है, और वो प्रतिस्थापन की सीमांत दर है क्या, एक्स वस्तु की एक अतिरिक्त इकाई का उपभोग करने के लिए वाई वस्तु की जितनी इकाइयों का त्याग होता है। ये अभी हमने थोड़ी देर पहले पढ़ा था कि पहले हमने चार इकाइयों का त्याग किया, फिर हमने तीन इकाइयों का त्याग किया, फिर हमने दो इकाइयों का त्याग किया। तो ये जो त्याग है वो घटती दर पर हो रहा है।
अब ऐसा क्यों हो रहा है कि एक की, एक तो को तो x को तो हम एक एक यूनिट बढ़ा रहे हैं और y की इकाइयों का हम जो त्याग है पहले ज़्यादा कर रहे हैं, फिर उससे कम कर रहे हैं, फिर उससे कम कर रहे हैं। वो इसीलिए है कि जैसे जैसे एप्पल की इकाई हमारे पास आएँगी, ये तो हम एक इमेजिनरी एग्जांपल ले रहे हैं एप्पल, आप कोई और एग्जांपल भी ले सकते हैं किसी वस्तु का। तो आप एप्पल की एक एक इकाई ले रहे हैं तो जब एप्पल की इकाइयाँ हमारे पास ज़्यादा आ जाएँगी तो उसके लिए हमारे लिए महत्व हमारी नज़रों में क्या होगा, कम होगा। तो y की जैसे जैसे कम होती जाएँगी उसकी उपयोगिता हमारे लिए बढ़ती जाएगी। तो x की यानी एप्पल की एक यूनिट और लेंगे तो वो हमारे पास ज़्यादा होंगी, तो उनकी लिए जो हमारी यूटिलिटी है वो कम होने लग जाएगी। तो इसीलिए हम y units का जो त्याग है वो कम दर पर करेंगे। जैसे यहाँ पर हमने संयोग लिए हैं, ये एक टेबल है, एक और दस का है, x की एक यूनिट है, y की दस यूनिट्स हैं, ये एक, एक संयोग हो गया हमारा। फिर आप देखें दो और छह का, ये एक संयोग हो गया। तो ये एक ए संयोग, बी संयोग, सी संयोग और ये डी संयोग। ये पिछले डायग्राम में भी आपने देखा था और इसमें भी हमने सेम टेबल का इस्तेमाल किया है। यहाँ आप देख सकते हो marginal rate of substitution x for y, यानी कि x की एक इकाई और लेने के लिए y की कितनी इकाइयों का हमने त्याग किया, और वो त्याग होता है delta y by delta x, यानी कि y वस्तु में कितना हमने चेंज किया, कितनी हमने कमी की और x की एक यूनिट बढ़ाने के लिए। तो यहाँ आप देखें चार हमने त्याग किया और एक यूनिट हमने x की ली, तो यहाँ हमारा जो सीमांत प्रतिस्थापन की दर है वो चार है। फिर तीन और एक देखें तो यहाँ तीन है, फिर ये दो हो जाती है। ये घटती सीमांत प्रतिस्थापन दर है। इस स्थिति की वजह से, इस बात की वजह से ये जो है तटस्था वक्र जो है, इंडिफरेंस कर्व जो है, वो है कॉन्वेक्स शेप। कौन सा शेप है? कॉन्वेक्स शेप है। इसे हम कहते हैं उन्नतोदर, यानी कि ये जो वक्र है, ये मूल बिंदु, ये जो हमारा मूल बिंदु है, इसकी ओर झुका हुआ है। और इसके झुके होने का कारण क्या है? घटती सीमांत प्रतिस्थापन दर। ये पहले चार, फिर तीन, फिर दो, इस तरीके से क्या है, ये घट रहा है। इस वजह से ये क्या है, उन्नतोदर है। देखिए ये ढलान जो है, यहाँ ढलान दर्शाने के लिए हमने ये एक तटस्था वक्र लिया है। ये L से लेकर M तक एक टेंजेंट ड्रॉ की है। तो इस टेंजेंट का ये जो कोण है ये दर्शाता है कि इस पे ढलान कितना है। यहाँ हम एक बॉल रखें और वो बॉल ऐसे गिरती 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 यहाँ गिरेगी, ठीक है। और ऐसे ही एक हम L1 और M1 ये एक टेंजेंट लेते हैं इस पॉइंट पे, बी पॉइंट पे, पहले वाला ए पॉइंट पे था। तो देखें इसका कोण कितना बन रहा है। तो यहाँ हम जो बॉल डालेंगे वो धीरे धीरे गिरेगी। तो इसका मतलब जो है स्टीपर जितना होगा कर्व, यानी कि खड़े रूप में जितना होगा उसका ढलान उतना ही क्या होगा, ज्यादा होगा। और जैसे जैसे कर्व ऐसे फ्लैटर होता जाएगा, यानी कि गिरता जाएगा, ये ढलान जो है धीरे धीरे कम होता जाएगा। तो तटस्था वक्र का जो ढलान है वो हम देखते हैं वर्टिकल चेंज, यानी कि ये लंबवत रूप में, और हॉरिजॉन्टल ये जो पड़े रूप में है ऐसे, या हम कहें delta y by delta x, यानी कि y में बदलाव डिवाइडेड बाय x। और ये चीज हमने पहले ही पढ़ चुके हैं हम, M R S X Y, यानी कि ये ढलान जो है पहले delta y by delta x, ये बन गया डेल्टा वाई और ये हो गया डेल्टा एक्स। फिर ये जो ढलान आएगा वो ये बन जाएगा, डेल्टा वाई ये हो गया और फिर डेल्टा एक्स ये हो गया। तो इस तरीके से आप देखें कि डेल्टा एक्स तो हमने सेम रखा है, देखिए डेल्टा एक्स तो सेम है, लेकिन डेल्टा वाई पहले ज्यादा था, फिर उससे कम हो गया, फिर उससे कम हो गया। तो इसका अभिप्राय ये होगा कि ये ढलान क्या हो रहा है, धीरे धीरे घटता जा रहा है। तो ये हमारा जो ढलान है तो वो है आपका loss in y divided by gain in x, यानी कि delta y by delta x. फिर देखते हैं उदासीनता मानचित्र क्या है। उदासीनता मानचित्र, इंडिफरेंस मैप, ये एक आपको ग्राफ नजर आता है। इसमें पहली ये इंडिफरेंस कर्व है, फिर ये इंडिफरेंस कर्व सेकंड है तटस्था वक्र दूसरे नंबर का, फिर ये तटस्था वक्र तीसरे नंबर का, फिर ये तटस्था वक्र चौथे नंबर का। यहाँ आप देखें अगर ऑरेंजेस मैंने दो लिए हैं और एक एप्पल है, ये ए संयोग हो गया। अब बी संयोग देखें जो कि ऊँचे तटस्था वक्र पर है, वहाँ आपको क्या नजर आता है, ये एक है, दो, यानी कि दो ऑरेंजेस दो एप्पल्स हो गई। और फिर आप सी कॉम्बिनेशन देखें जो कि आईसी थ्री पर है, तो वहाँ पर मान लो कि ये चार एप्पल्स हो जाते हैं, फिर ये मान लो कि छह एप्पल्स हो जाते हैं डी कॉम्बिनेशन पे। तो आप देखेंगे जैसे जैसे हम ऊँचे तटस्था वक्र पर जा रहे हैं, हम ऑरेंजेस को तो उतना ही रखे हुए हैं, लेकिन एप्पल्स की इकाइयाँ हम बढ़ा रहे हैं। तो जब एप्पल्स की इकाइयाँ बढ़ेंगी और ऑरेंजेस की कम नहीं हुई तो हमारा संतुष्टि का स्तर क्या होगा, बढ़ जाएगा।
क्योंकि हमने कुछ त्याग नहीं किया, बल्कि मिल और गया है। तो इसे हम कहेंगे एक दिष्ट अधिमान, मोनोटोनिक प्रेफरेंस। इसको आप ऐसे समझ सकते हैं, सपोज करो दिवाली के टाइम पे आपके एक मामा जी आते हैं और वो आपको गिन के, आपके फैमिली मेंबर्स को गिन के, यानी कि आप पाँच फैमिली मेंबर्स हैं तो गिनती के आपको पाँच लड्डू और पाँच मान लो कि बर्फी लेके आते हैं, ठीक है। उससे नेक्स्ट डे फिर आपके एक दूसरे वाले मामा जी आते हैं और वो एक डब्बा लड्डू और एक डब्बा बर्फी का लेके आते हैं। तो आपकी नजरों में कौन से वाले मामा जी ज्यादा बेहतर हैं आपके लिए? समझो समझो। तो इसका अभिप्राय आप समझ ही गए होंगे कि ज्यादा चीज हमें ज्यादा पसंद होती है, तो उसी को हम कहते हैं मोनोटोनिक प्रेफरेंस। क्या कहते हैं? एक दिष्ट अधिमान या मोनोटोनिक प्रेफरेंस। तो इंडिफरेंस मैप क्या था कि ये जो आपने ग्राफ देखा इसके अंदर ढेरों जो हैं, यानी कि अनेकों तटस्था वक्र हैं और ऊँचा तटस्था वक्र क्या है, ज्यादा संतुष्टि देता है। यानी कि ये जो चारों तटस्था वक्र आप देख रहे हैं ये सब अलग-अलग संतुष्टि दे रहे हैं और ऊँचा तटस्था वक्र अधिक संतुष्टि देता है। अब हम पढ़ रहे हैं तटस्था वक्र की विशेषताएँ, क्या खास बात है इनके अंदर। देखिए ये वाई एक्सिस है, यहाँ पे वाई वस्तु आ जाएगी और एक्स एक्सिस पे एक्स वस्तु हम ले लेते हैं और यहाँ पर हमने एक ओ एक्स के समानांतर वक्र लिया है। अब हम देखते हैं कि ये दो सेब और दो संतरे का कॉम्बिनेशन, यानी दो यूनिट जो है वाई वस्तु की है और दो यूनिट जो है एक्स वस्तु की है, ये ए संयोग है। लेकिन अगर आप बी संयोग पे देखें तो आपकी यहाँ पर तीन इकाइयाँ हो जाती हैं एक्स वस्तु की। तो यहाँ से यह सिद्ध होता है कि बी संयोग जो है ए के बराबर संतुष्टि नहीं देगा। क्यों नहीं देगा? क्योंकि आपने बी संयोग पर आने के लिए वाई वस्तु का कोई त्याग नहीं किया, बल्कि बगैर त्याग किए गए एक्स की इकाइयाँ ज्यादा आ गई हैं, तो मन हमारा ज्यादा खुश होगा, तो यानी कि सेटिस्फैक्शन लेवल बढ़ जाएगा। तो तटस्था वक्र आपने पढ़ा था कि ऐसा वक्र जिसके सभी संयोग जो हैं वो हमें समान संतुष्टि देते हैं, सो उसे हम आइसो इक्वलिटी कर्व भी नाम से भी जानते हैं, यानी सम उपयोगिता वक्र के नाम से भी जानते हैं, क्योंकि उसके सभी संयोग जो हैं हमें समान उपयोगिता देते हैं। तो यहाँ हमें समान नहीं मिल रहा, तो इस तरह की हमारी जो तटस्था वक्र है वो बिल्कुल भी नहीं होगी, एक्स के समानांतर नहीं होगी। सेम कंडीशन जो है वाई के लिए रहेगी।
दो दो हम ले लेते हैं एक्स और वाई की इकाइयाँ, लेकिन वाई की इकाई हमने तीन कर दी ए संयोग के कंपैरिजन में। बी पे आप देखें तो बी की सेटिस्फैक्शन ए से ज़्यादा हो गई, क्योंकि हमने एक्स की इकाइयों को कम नहीं किया और वाई की इकाइयाँ बढ़ा दी। लेकिन आप जानते ही हैं कि तटस्था वक्र के सभी संयोग जो हैं वो समान उपयोगिता देते हैं, तो इसीलिए यहाँ पर जो है ये भी तटस्था वक्र नहीं होगा, अर्थात वाई एक्सिस के समानांतर भी जो है तटस्था वक्र नहीं होगा। नेक्स्ट है कि यहाँ पर आप देखें दो एक्स यूनिट हो गई और दो वाई यूनिट्स, और ऊपर आप क्या कर रहे हैं, तीन यूनिट हम एक्स की लेंगे और तीन ही वाई की लेंगे। तो आप देखेंगे कि वाई की यूनिट्स भी बढ़ गई और एक्स की भी बढ़ गई, तो ए के कंपैरिजन में बी जो है, बी संयोग ज्यादा सेटिस्फैक्शन दे रहा है ए की तुलना में। तो हम जानते हैं कि आईसी के सभी संयोग जो हैं समान उपयोगिता देते हैं, इसलिए ये बढ़ता हुआ भी नहीं होगा तटस्था वक्र इस तरीके का। अगला देखें कि ये एक स्ट्रेट लाइन है, तो स्ट्रेट लाइन है तो स्ट्रेट लाइन में एक एक करके जब हम x की इकाई बढ़ाएँगे तो आप देखें त्याग कैसे बदल रहा है। त्याग जो है वो समान दर से है, यानी कि जो सेक्रीफाइस पहले था वही सेक्रीफाइस उतना ही बाद में है। तो इसका मतलब क्या है, समान प्रतिस्थापन दर है, प्रतिस्थापन दर। जबकि एक्चुअल में जो है तटस्था वक्र घटती सीमांत प्रतिस्थापन दर पर आधारित होता है, तो ये भी तटस्था वक्र ऐसा नहीं होगा। इसमें देखते हैं कि जैसे जैसे हम x की इकाइयाँ बढ़ा रहे हैं, y की इकाइयों का जो त्याग है वो बढ़ती दर पर हो रहा है। देखिए ये त्याग पहले कम, फिर उससे ज्यादा, फिर उससे ज्यादा, फिर उससे ज्यादा हो गया। तो ये देखें पहले सेक्रीफाइस कम, फिर उससे ज्यादा, फिर उससे ज्यादा। तो ये जो है ये बढ़ती सीमांत प्रतिस्थापन दर है। कौन सी है ये? ये बढ़ती है, बढ़ती marginal rate of substitution X Y, यानी कि सीमांत प्रतिस्थापन दर बढ़ती हुई है। लेकिन हमने क्या पढ़ा था, घटती हुई होनी चाहिए। तो घटती हुई होगी तो वक्र जो होगा हमारा उनतोदर होगा। यहाँ क्या है, ये जो वक्र इस तरह का होता है इसे हम नतोदर बोलते हैं, यानी कि कॉन्केव शेप बोलते हैं। तो हमारी जो तटस्था वक्र है वो कॉन्वेक्स शेप होती है, तो ये तटस्था वक्र नहीं है। नेक्स्ट देखें, ये है क्योंकि यहाँ पर देखें एक एक इकाई जैसे जैसे हम x की बढ़ा रहे हैं, y की जो इकाइयाँ का जो त्याग है वो क्या है, धीरे धीरे घटता जा रहा है। तो इसे हम कहेंगे ये diminishing marginal rate of substitution के ऊपर बेस्ड है, यानी घटती सीमांत प्रतिस्थापन दर पर आधारित है। तो ये हमारा तटस्था वक्र है।
फिर देखें तो ये x को टच कर रहा है, देखें ये वक्र x को टच कर रहा है, लेकिन हमने तटस्था वक्र में दो वस्तुओं के संयोग ले लिए हैं। यहाँ पर x अगर हम लेंगे तो अगर x को टच करेंगे तो सिर्फ़ हम x x की मात्रा ले रहे हैं वस्तु की, y की मात्रा हम ले ही नहीं रहे। तो ये जो है इस तरीके से भी तटस्था वक्र नहीं होगा, क्योंकि वो दो कॉम्बिनेशंस ही दिखाएगा, दोनों वस्तुओं की इकाइयों को दर्शाएगा। अगला भी ऐसा ही है, y को नहीं, y axis को नहीं छुएगा ये। क्यों नहीं छुएगा? क्योंकि y को छूता है तो हम केवल क्या कर रहे हैं, y की इकाई ले रहे हैं और x की इकाइयाँ जो हम ले ही नहीं रहे हैं। तो ये भी जो है तटस्था वक्र नहीं होगा। तटस्था वक्र क्या होगा? जिसमें दोनों वस्तुओं के कॉम्बिनेशन हम दर्शा रहे होंगे, ये हमारा तटस्था वक्र होगा। तो इस प्रकार हमने देखा ये कुछ विशेषताएँ थी। अगली विशेषता क्या है? दो तटस्था वक्र यानी इंडिफरेंस कर्व एक दूसरे को नहीं काटती हैं। अगर काटती हैं तो क्या होगा? देखिए दो तटस्था वक्र हैं, एक IC1 है और एक IC2 है। A और B ये दोनों संयोग जो देखें, ये देखें अब ब्लू जो कर्व है उसके ऊपर है, ये दोनों जो हैं इक्वल सेटिस्फैक्शन दे रहे हैं क्योंकि ये दोनों क्या हैं, IC1 के ऊपर हैं। A और C देखें आप येलो कर्व के ऊपर, A और C, sorry A is equal to C, दोनों का सेटिस्फैक्शन लेवल इक्वल होगा, समान संतुष्टि रहेगी क्योंकि दोनों एक ही तटस्था वक्र के ऊपर हैं IC2। अब यहाँ आप देखें जब A is equal to B है, यानी A संयोग का संतुष्टि स्तर B के बराबर है और A का C के बराबर है, तो ऑब्वियस है कि B और C का संतुष्टि का स्तर समान होना चाहिए। लेकिन आप यहाँ देखें Y वस्तु की दो इकाई, और अगर यहाँ आप देखें ये तीन इकाई ले लेते हैं हम और यहाँ पर लेते हैं चार, तो आप देखें B संयोग के कंपैरिजन में C संयोग को देखें तो C संयोग पर X की इकाइयाँ ज्यादा हैं B की तुलना में और Y की उतनी ही है, तो C संयोग जो है वो ज्यादा मोनोटोनिक हो जाता है, अर्थात वो एकदिष्ट ज्यादा हो जाता है। उस वजह से हम क्या कहेंगे कि C का जो आ, संतुष्टि स्तर है वो B से ज्यादा है। तो इस वजह से ये जो है होना चाहिए था बराबर, लेकिन है क्या, C का संतुष्टि स्तर ज्यादा है। तो इसीलिए दो तटस्था वक्र कभी भी एक दूसरे को नहीं काटेंगे। ये आज का टॉपिक हमारा खत्म हो जाता है। तो अब हम देखते हैं कि जो हमने पढ़ा था उसके क्वेश्चंस क्या बनते हैं, उपयोगिता क्या है। पहला क्वेश्चन, उपयोगिता किसी वस्तु का वह गुण जो हमारी आवश्यकताओं को पूरा करता है। अगला, टीयू और एमयू का सूत्र लिखें। टीयू का सूत्र क्या है? टीयू है सिग्मा एमयू।
और एम यू का सूत्र क्या है? टी यू एन यानी कि लास्ट इकाई minus T U N minus one, यानी लास्ट से जस्ट एक पहले वाले पे जो टोटल था वो लेस कर देना है। या फिर delta T U, T U में जो चेंज आया divided by delta Q quantity में कितना चेंज किया है। नेक्स्ट आप देखें तटस्था मानचित्र क्या है। तटस्था मानचित्र हमने देखा था कि एक तटस्था वक्र, दूसरा, तीसरा, इस तरीके से अलग-अलग तटस्था वक्र, ऊंचा तटस्था वक्र हमेशा जो है अधिक संतुष्टि देगा। ये आप कॉपी में नोट डाउन करेंगे इनकी परिभाषाएं। एक दिष्ट अधिमान क्या है ये भी हम देख चुके हैं कि ऊंचा तटस्था वक्र पे क्या होता है, दो वस्तुओं के संयोग जो होते हैं वो बढ़ जाते हैं, और जब दोनों वस्तुओं के संयोग बढ़ जाएंगे, उनकी इकाइयां बढ़ जाएंगी, तो वहां पर हमें ज्यादा संतुष्टि मिलेगी, उसे ही हम एक दिष्ट अधिमान कहते हैं। तटस्था वक्र का ढलान क्या है, M R S X Y, ये ढलान है, ये delta Y by delta X होता है। नेक्स्ट, क्या दो तट, दो तटस्था वक्र एक दूसरे को काटते हैं? हम कहेंगे नहीं काटते हैं। क्यों नहीं काटते? अगर काटते हैं तो समान उपयोगिता मिलनी चाहिए, लेकिन वो मिलती नहीं है, इस वजह से ये दोनों एक दूसरे को नहीं काटेंगे। उसके बाद तटस्था वक्र क्या है, इसकी विशेषताएं बताइए। इसकी विशेषताएं हम पहले ही पढ़ चुके हैं कि ना तो तटस्था वक्र, जब पहले हम परिभाषा देख लेते हैं। तटस्था वक्र एक ऐसा वक्र जो दो वस्तुओं के विभिन्न संयोगों को दर्शाता है और विभिन्न संयोग हमें क्या करते हैं, एक समान उपयोगिता देते हैं। विशेषताएं क्या हैं, ना तो ये OX के पैरेलल होगा, ना ये OY के पैरेलल होगा, ना ये बढ़ते हुए होगा, ना ये नतोदर होगा, ना दो तटस्था वक्र एक दूसरे को काटेंगी। और आपने देखा था कि दो तटस्था वक्र जो हैं, आपने जो बनानी है वो ऐसे नहीं बनानी है कि ये x के पैरेलल हो जाए और ये y के पैरेलल हो जाए, ऐसे नहीं बनाना। आपने बनाना है कि ये ऐसे अप्रोच करे x की तरफ, x axis की तरफ, और अप्रोच करे y की तरफ। तो आज के ये जो क्वेश्चंस थे, ये कुछ मेन क्वेश्चंस हमने इसमें से छांटे हैं। तो आप सब, सभी बच्चे अपने टीचर्स के साथ डिस्कस करेंगे, अपनी नोटबुक को पूरा करेंगे, उनसे चेक करवाएंगे। उम्मीद करता हूं आपको समझ में आया होगा। Thank you.